इपकार मिलने के बाद और जालदा भारी मातरा में संख्या बढ़ गई है जिससे जो पूजारी वहाँ पूजा पाट कर रहें उनकी जानमाल को खतरा है जो देवी देवताओं के विग रहे हैं उनको खतरा है जो च्छत का एरिया है इस व्यास तैखाने के ठीक उपर जो च्छत है कि वो कम संख्या में आके वहाँ नमाज पड़ें क्योंकि कभी वी ऐसी इस से तिल्थ पन हो सकती है कि वहाँ पे च्छत गिर सकती है विए च्छत बहुत जज़र हादत में है ज्यान व्यापी मस्जिद को लेकर वारानसी डिस्टे कोट में एक और प्रटिशन लगी है इस प्रटिशन बोला गया है कि जिस तैखाने में हिंदु पक्ष को पूजा करने का दिकार मेला है उसके हला जज़दर हो रही है ज़दर होने के क्या कारण है महाँ पे नमाजियों में पूजा हो रही है महाँ पे वह जो तैखाना है वह जजजर हालत में हैं और कभी भी जिर सकता है और नमाजी भारी मातरा में महाँ पे नमाज पढ़ ले हैं जिससे चध गिरने कि आशंका गया है तो इसलिए उसमें ही होता है तब तक वहां पे उस पोर्शन में उनकी थोड़ी लिमिट की जाए इसके उने मांग की है जो देवी देवताओं के विग रहे हैं उनको खत्रा है इसलिए हमने पूरी यह सारी बातें अपनी अप्लिकेशन में कोड के समक्ष रखी है और मानने इसमें जल्दी सुन सब्सक्राइब मंग्स आndra की नौर्बकर में चलतें तो यहां पर जो भी रिपेश नकिल्द हुगा ठबfight में होगा रहा है चुट रहा हं जिल्मा किए शकायत किके साही कि इसे बात कि सामने हुई है कि पिछले दिनों में इसकी हालत और जजजर हो रही है क्रैक्स आगे हैं वहाँ पिलर्स और अललेडी काफी वीक हैं तो उसके रिपेरवर की अरजेंट जरुट है क्योंकि जो पूझा पूजा पार्ट का आदेश कोट ने दिया है वह पूजा पार्ट में विग्न उत्पन हो सकता है अगर चहत गिर गई इसलिए उसके लिए हमने कोट में अप्लिकेशन फाइल अभी कोई डेट फिक्स नहीं है तो उमीर है कि जल्द से जल्द माननी नहीं नहीं अपने सुनवा नहीं हो सकता है और इसके लिए के लिए लगाए गई बहुत जल्द होने वाली है कैमरां सतंदर के साथ मोहितों काइम सोन भारत दिल्ली